हेलो गाइस, स्वागत है आपका marvel future revolution की एक और वीडियो में। और अभी कल या परसों ही मेरे पास कमेंट आया था कि एक भाई के पास नौ लाख पावर है और उसका कुछ नहीं हो रहा है। तो आ, कुछ नहीं हो रहा है का मतलब Omega War में कुछ नहीं हो रहा है, स्पेशली इसमें Omega War में, ठीक है। तो मैं उसको ये बताना चाहूँगा कि किसी का कुछ नहीं होता Omega War के अंदर, ठीक है ना। आ, सबकी क्वेरी होगी कि Omega War के अंदर प्रॉब्लम क्या है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है Omega War के अंदर कि Omega War के अंदर वेल्स वेल्स ही सब कुछ करते हैं, ठीक है। आप किसी की पावर देख लो, जो भी Omega War के अंदर टॉपर है वो सब के सब वेल्स हैं, ठीक है। जैसे मान लेते चलो फर्स्ट का तो क्या देखें, ऑफकोर्स वो तो वेल ही होगा। लेट्स सी ट्वेंटी नाइन को देख लेते हैं, same stock see power twenty three lakh, कहाँ नौ लाख कहाँ ट्वेंटी थ्री लाख, ठीक है। इसको छोड़ते हैं। लेट्स सी द टर्मिनेटर अठारह लाख, नॉट बैड. आगे देखते हैं वैसे, ठीक है। और आगे देखा जाए, देखो जॉयफुल को देख लेते हैं, बीस lakh as you can see. उसके अलावा हाँ जो भी है, ठीक है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि आ, किया क्या जाए। तो इसके कई सारे रीज़न है। पहली बात तो आप अपनी पावर बढ़ाओ। जैसे कि आप विश्वास नहीं करोगे, मेरी पावर भी सोलह लाख है, स्टिल आप मैंने आपने मेरी रैंक देख ली होगी, इतनी कोई खास नहीं है, ठीक है ना। मेरी रैंक सोलह लाख होने, मेरी पावर सोलह लाख होने के बावजूद भी मैं एटी थ्री रैंक पे हूँ। तो होता क्या है कि बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड कर जाता है Omega. पहली बात तो कि ज़्यादातर लोग Omega War को पार्टी में करते हैं, ठीक है ना। जैसे कि चार अठारह लाख के लोग या सोलह लाख अठारह लाख और बीस लाख के लोग मिलके चारों ने पार्टी बना ली और फिर वो Omega War में घुसते हैं। तो होता क्या है कि जब चार लोग बीस लाख के अठारह लाख के आसपास से होते हैं ना, तो आप आपके ज़्यादा चांसेस होते हैं जीतने के, क्योंकि अपोजिट टीम में भी उतने ही लोग हो, मतलब उतने ही पावर के लोग हों और चार से ज़्यादा मिल जाए, ये इम्पॉसिबल हो जाता है। पर चांसेस हैं, पर चांसेस है कि मिल जाए, पर इम्पॉसिबल इसलिए हो जाता है क्योंकि इस इंडिया के अंदर इस गेम को ज़्यादा लोग नहीं खेलते। जब ज़्यादा लोग नहीं खेलते तो हर आधे घंटे में Omega War होनी है। जब हर आधे घंटे में Omega War होनी है तो उसके चांसेस बहुत कम होते हैं कि पावरफुल लोग, जो पावरफुल लोग होंगे वो एक साथ खेलेंगे, और एक साथ भी मतलब एक साथ भी खेलेंगे और अपोजिट में भी होंगे। समझ में आ रहा है? तो यही होता है। ज़्यादातर क्या होता है कि जैसे सुबह खेल लिया लोगों ने तो सुबह कम पावरफुल लोग खेलते हैं, ठीक है ना। ज़्यादातर वो इस अपने साढ़े आठ बजे reset होता है, साढ़े आठ से लगभग साढ़े ग्यारह तक पावरफुल लोग खेलते हैं, अपना अपना Omega War complete करते हैं और सो जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा जिनको पॉइंट्स कमाना होता है वो ज़्यादातर सुबह खेलते हैं, ठीक है ना। एक तो सुबह का टाइम है अराउंड साढ़े आठ से साढ़े बारह के आसपास कोई नहीं खेलता। साढ़े आठ बजे भी मिल सकते हैं, पर साढ़े नौ से साढ़े बारह के आसपास कोई नहीं खेलता है। डेढ़ दो तीन बजे के आसपास नहीं जानता। फिर साढ़े चार से साढ़े छः के बीच में भी ऐसा टाइम आ जाता है जब आपको, मतलब सही बताऊँ तब ऐसा टाइम आ जाता है कि कुछ ही पावरफुल लोग खेलते हैं। तो अगर आप उनकी टीम में आ जाओ तो, तो आपका बढ़िया बढ़िया है, और आप उनके अपोजिट आ जाओ तो आपकी बैंड बज जाएगी। तो साढ़े पाँच से साढ़े छः साढ़े सात तक यही केस रहता है कि दो या तीन पावरफुल लोग ही खेल रहे होते हैं, क्योंकि वो रात को नहीं खेल पाते हैं।
रात को कुछ बिजीनेस होगी इसकी वजह से नहीं खेल पाते हैं, तो इसलिए वो सोचे। तो हमेशा यही है कि ऑफकोर्स सी बात है, कुछ नहीं कर सकते हो आप, ठीक है। मैं खुद भी Omega War के अंदर पिटता हूँ, ठीक है ना, मेरी पावर भी सवा लाख है, स्टिल मेरी कोई इतनी अच्छी वो नहीं होती, ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन किल ले पाता हूँ, और आपकी तो नौ लाख ही है। दूसरी प्रॉब्लम क्या, दूसरी चीज़ क्या है कि आप देख रहे होगे मेरी सोलह लाख है और एक की अठारह लाख है, तब भी वो मुझसे बहुत ज़्यादा रैंक में है। तो इस गेम की खास बात यह है कि ये जो सोलह लाख है ना, पंद्रह लाख, सोलह लाख, इवन सत्रह लाख तक, यहाँ तक आप गेम में आराम से पहुँच जाते हो। सत्रह लाख के बाद combat power को बढ़ाना ना मतलब बहुत मुश्किल होता है। एक एक हज़ार combat power, combat power बढ़ाने में बैंड बच जाती है। क्यों? क्योंकि आपके मतलब पंद्रह लाख में आपने सारे वो ले लिए होंगे, टाइटल्स ले लिए होंगे, सारे आपके कार्ड सिक्स स्टार हो गए होंगे, सारे जो ये हैं badges वो भी सिक्स स्टार होंगे, और सारी जो ये है कॉस्ट्यूम ये भी सिक्स स्टार होगी। उसके बाद पावर पता कैसे बढ़ती है? कॉम्बे जो omega cards हैं उनके, उनकी क्वालिटी बढ़ाने में, उनका नंबर बढ़ाने में, ठीक है ना, उनके अंदर एक्स्ट्रा इफेक्ट लाने में, ठीक है ना। हो सकता है आपका supervillain डैमेज हो उसमें Omega War के अंदर, सॉरी Omega War नहीं, omega cards में, ठीक है ना। मान लो आपका supervillain डैमेज है, क्या जरूरत है supervillain डैमेज की Omega War में? कोई जरूरत नहीं है। इसकी जगह आपके पास पीवीपी कार्ड होना चाहिए, प्लेयर वर्सेस प्लेयर कार्ड का डैमेज बढ़ने का, तो वो चीज़, ठीक है ना, उससे थोड़ी सी पावर बढ़ेगी। उसके अलावा किससे बढ़ेगी आ, बताता हूँ। ये इसमें जाओ, हाँ नहीं, हाँ, हाँ, प्रोफाइल में गए, प्रोफाइल में जाने पे ये इनको, इनको नैनो फ्यूज़ करो, ठीक है ना, इनको रेड बनाओ। अभी तो रीजनल कॉस्ट्यूम है, प्रॉब्लम ये है कि रीजनल कॉस्ट्यूम को नैनो फ्यूज़ करने से अच्छा है कुछ लोग सोचते हैं डायरेक्ट हम क्यों ना स्पेशल कॉस्ट्यूम ही कर लें। तो स्पेशल कॉस्ट्यूम को सिक्स स्टार करने में प्रॉब्लम आती है। मान लो स्पेशल कॉस्ट्यूम को आपने सेट भी बना लिया, थ्री स्टार भी कर लिया, अब उनको भी नैनो फ्यूज़ करना है। तो आपने देखा होगा कुछ गिने चुने प्लेयर्स हैं जिनकी पावर 25 लाख से भी ऊपर है, 30 लाख पहुंच चुकी है उनकी पावर, उनके पास नैनो फ्यूज्ड स्पेशल कॉस्ट्यूम्स है, ठीक है। उसके अलावा एकदम परफेक्टली रोल्ड, एकदम परफेक्टली रोल्ड ये हैं बैटल badges. तो यही सब प्रॉब्लम है। तो Omega War की प्रॉब्लम यही है कि अगर आपके पास combat power नहीं है तो आपके लिए Omega War बेकार है। तो अब इसका बाईपास क्या है? इसका बाईपास ये है कि Omega War सेगमेंट में बटा हुआ है, ठीक है ना। होता यह है कि 50 से 70 level के लोग एक साथ खेलते हैं, 70 से 90 level तक के लोग एक साथ खेलते हैं, 90 से 110 level के लोग एक साथ खेलते हैं और 110 से 120 level तक के लोग एक साथ खेलते हैं। तो आप ये कर सकते हो कि अपनी combat power को बहुत खतरनाक बना के अपने level को कभी 120 ले जाओ मत, सिर्फ 110 की स्टार्टिंग तक रखो। तो आपका Omega War कभी भी 120 वाले level के लोगों के साथ नहीं होगा, जबकि 110 तक के level लोगों के साथ होगा। पर एक बात बताऊं, वो भी मत करना। 110 तक के Omega War के level के लोगों के साथ मैंने खेला हुआ है और उसमें भी मतलब सब लोगों ने ये ट्रिक अपना ली है और वहाँ पे ही प्लेयर आराम से 20-20 लाख के हैं। फिर तीसरी चीज़ क्या होती है, सेगमेंट को और थोड़ा छोटा कर दिया जाए, 90 level तक के, यानी कि 70 से 90 level का जो सेगमेंट है उसमें खेला जाए। उसके अंदर आप क्या कर सकते हो कि अपने जो, जो भी इसके बैटल badges हैं, अच्छे अच्छे बैटल badges, जो भी अच्छे अच्छे कॉस्ट्यूम्स हैं, वो आप अपने 90 level तक के कैरेक्टर को दे सकते हो।
जो प्लेयर्स नए होंगे वो जब Omega War खेलेंगे तो उनके नब्बे level पे एक ही कैरेक्टर उनके पास होगा, तो उनकी combat power इतनी नहीं होगी। पर आपके पास क्योंकि आपका मेन कैरेक्टर के कॉस्ट्यूम्स आपने नब्बे level वाले कैरेक्टर को दे रखे हैं, उसके बैटल badges दे रखे हैं, आपके पास कुछ टाइटल्स भी होंगे, तो आपकी combat power उनसे डबल ट्रिपल होगी। तो आप नब्बे वाले सेगमेंट के अंदर बहुत अच्छा खेलोगे। पर पॉइंट यही आ जाता है कि ये वाली ट्रिक भी लोगों ने अपना चुकी थी और अपना चुकने के बाद मतलब अपना ली थी, ठीक है ना। आप विश्वास नहीं करोगे, मैंने खुद नब्बे level के सेगमेंट में खेला है। कभी कभार ऐसा इवेंट आता था जिसके अंदर आपको Omega War विन करनी होती थी। मैंने कहा Omega War मैं कैसे विन करूंगा, मतलब मेरे पास तो इतनी पावर ही नहीं है, मैं खेलता बहुत कम हूँ। तब मेरी combat power मेरे मेन कैरेक्टर पे इतनी थी भी नहीं, तब शायद कितनी पावर थी, नौ नौ लाख होगी या ग्यारह लाख होगी। मैंने कहा Omega War जीतूंगा कैसे। तब मैंने ये ट्रिक अपनाई थी, मैंने अपने नब्बे level के कैरेक्टर को अपने मेन badges दिए, उसका स्पेशलाइजेशन भी बढ़ाया और उसके बाद उससे खेला करता था, तब जाके जीता करता था मैं Omega War। इस तरीके से मैंने इवेंट पार करे। फिर मुझे ये ट्रिक पता लग गई तो मैंने बताई कुछ लोगों को, कुछ लोग ये करने लग गए, तो फिर ये काम होने लग गया। उसके बाद क्या हुआ कि अभी गेम ना बहुत डाउन स्कर्ट में जा रहा है, गेम को ज़्यादा लोग खेलते नहीं हैं, क्योंकि गेम को ज़्यादा लोग नहीं खेलते हैं, इसलिए सत्तर से नब्बे level वाला सेगमेंट शायद नहीं लगता कि कोई खेलता भी है या चलता भी है। आप जैसे भी सत्तर से नब्बे level के अंदर Omega War के अंदर join करोगे ना, हमेशा यही लिखा आएगा not enough players to play the Omega War. ज़्यादातर टाइम यही लिखा आता है। क्यों? क्योंकि सत्तर से नब्बे वाला सेगमेंट लगभग खत्म हो गया है, कोई नहीं खेलता। नब्बे से एक सौ दस वाले सेगमेंट में चले गए हैं वो सारे के सारे लोग, और एक सौ दस से एक सौ बीस वाला तो फिर है ही है, वो तो चलता ही रहता है, वो हमेशा ही चलता रहता है। तो इसलिए, और पचास से सत्तर वाला सेगमेंट भी I am pretty sure ऐसा ही कुछ होगा जिसमें ज़्यादातर लोग नहीं खेलते, क्योंकि लोगों की कमी है ना, इसलिए सारे सेगमेंट के अंदर Omega War नहीं होती है। तो आप देख लेना सत्तर से नब्बे सेगमेंट वाला साढ़े आठ से, मतलब मैं तो कह रहा हूँ सत्तर से नब्बे सेगमेंट वाले को आप हर दिन, मतलब तीन चार दिन लगातार हर Omega War पे join करके देखो और पता कर लो कि कौन से टाइम पे सत्तर से नब्बे level वाले लोग खेल रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि कोई भी खेल रहा है आजकल। ये चार पाँच महीने और इवन छः सात महीने पहले हुआ करता था, अब कोई नहीं खेलता। तो सेगमेंट वाइज अगर आप Omega War में जाके जीतना चाहते हो तो वो भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि ज़्यादा प्लेयर्स गेम में बचे नहीं है, तो ज़्यादा Omega War खेलते नहीं है वो। तो यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको मिल सकता है नब्बे से एक सौ दस वाला सेगमेंट और एक सौ दस से एक सौ बीस वाला सेगमेंट, उसमें आप खेल सकते हो। क्योंकि अब कोई इवेंट नहीं आता Omega War जीतने का, तो सिंपल सी बात है जीतने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप हार रहे हो तो हारते रहो। प्रॉब्लम बस ये है कि आपको फ्रस्ट्रेशन हो रही होगी, इरिटेशन हो रही होगी कि मैं किसी को नहीं मार पा रहा हूँ, मैं Omega War में हारता रहता हूँ। तो मेरा तरीका अपनाया करो, सिंपल सी बात है, जाओ Omega War के अंदर एंट्री लो और अपना काम करने लग जाओ। बस ऑटो पे लगा के अपना काम करने लग जाओ। आपको पता है आप जब किसी को मार ही नहीं सकते हो तो पिटते रहो। <laughs> सिंपल सी बात है। जब आप पिटते रहोगे और आप देखोगे नहीं ना अपने काम करने में बिजी होगे, जैसे कि आपको कुछ याद करना है, कुछ काम करना है, कुछ लैपटॉप पे आपका काम है, कुछ पढ़ाई करनी है आपको, कुछ पापा मम्मी का काम करना है, कुछ भी करना है, एनीथिंग, बाहर जाके घूम आओ, खेल या कुछ भी कर लो, ठीक है ना। जब आप देखोगे नहीं ना अपने मरते हुए को, तो आपको फ्रस्ट्रेशन और इरिटेशन नहीं होगी, ठीक है। दूसरा तरीका आप ये कर सकते हो कि सामने वाले जो प्लेयर्स होते हैं ना, उसके हमेशा पावरफुल level ही, पावरफुल प्लेयर्स ही आपके एरिया में आते हैं, तो आपको छुपके से उनके एरिया में जाना है, क्योंकि जो भी कम पावरफुल लोग होते हैं वो पीछे ही खेलते हैं।
तो आपके जैसे 9 लाख पावर है तो आप कम पावरफुल लोगों में ही आते हो, ठीक है ना। आपको हर कोई मारेगा, क्योंकि 110 से 120 में 9 लाख पावर होना तो वो ही माना जाता है कि सबसे बच्चा न्यूबी है ये, कोई भी आपको कोई भी मारेगा, आपको मैं भी मारूंगा, ठीक है ना। आप मुझे मिलोगे, मैं एक स्किल चलाऊंगा, आप मर जाओगे। तो आपका सबसे अच्छा यही है फ्रस्ट्रेशन कि आप फटाफट फटाफट गेम को खेलें, अपनी combat power बढ़ाएं, रीजनल कॉस्ट्यूम्स लें, स्पेशल बैटल badges लें, Omega War को complete करें, सबसे करके combat power बढ़ाएं। और उसका जब आपकी combat power लगभग 14 लाख के आसपास आ जाए तब आप एक या दो किल ले सकते हो, वो भी तब जब आपको देखना होगा कि किसकी मुझसे combat power है कम है Omega War में। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, जब आप 14-15 लाख पे आ जाए उसके बाद आप चुपचाप बैठे रहें, जैसे ही Omega War स्टार्ट होए या तो आप देख लें कि कौन कौन आपकी साइड में आ रहा है, जो जो भी अपोजिट टीम में आता है, अपोजिट टीम से जो आपके एरिया में घुसे वो हमेशा पावरफुल प्लेयर्स ही होते हैं, क्योंकि उन्हें पता है उन्हें कोई नहीं मार पाएगा, इसलिए वो लोग एकदम खुल्लम खुल्ला खुले सांड की तरह आपके एरिया में घुस जाते हैं, सबको पेल के जाते हैं। तो एक तो उनसे बच ले और उनका नाम देख लें वो क्या क्या है, उनसे लड़ाई ना करें, और चुपके से उनके एरिया में जाए और देखिए कौन आपके जैसा प्लेयर है जो चुपचाप पीछे खेल रहा है, जो थोड़ा सा आगे आता है, थोड़ा सा अटैक करता है और पीछे चला जाता है, सिर्फ असिस्ट लेता है, ठीक है ना। कई बार हो सके तो एक किल ले लेता है, वो भी मुश्किल से, बस हेल्थ पोर्शन ले लेके अपनी एनर्जी बढ़ा रहा है, एनर्जी का मतलब अपने पॉइंट्स बढ़ा रहा है, उसको ढूंढे पीछे जाके और फिर उससे fight करें, तो वो आपके बराबर की fight होगी। पर वही पॉइंट है कि जो पावरफुल लोग होते हैं वो <laughs> पीछा नहीं छोड़ते भाई, Omega War में घूम घूम के मारते हैं। अगर आप उसको एक बार मार भी लोगे तो भी आप पावरफुल बंदा आएगा और वो आपको पीछे से मार के चला जाएगा। तो फटाफट ये काम करना होता है, थोड़ा उसमें फ्रस्ट्रेशन और इरिटेशन होती है, पर ये एक तरीका और है, वरना मेन तरीका यही है, combat power को जल्दी बढ़ाओ अगर आप 110 से 120 सेगमेंट में आ चुके हो, क्योंकि 110 से 120 सेगमेंट बहुत वेल्स लोगों का है, पावरफुल लोगों का है, किसी का भी पावर मतलब मैं, मैं ही, मैं खुद, मैं, मेरी खुद 16 लाख पावर है, मैं भी वीक में ही आता हूँ, ठीक है ना। 18-19 लाख पावर तो होनी चाहिए, और 18-19 लाख ध्यान रखना 16 लाख से 18-19 लाख ज़्यादा नहीं लग रही है, पर बहुत ज़्यादा का अंतर होता है, क्योंकि अब 16 लाख से पावर बढ़ाना मेरे लिए बहुत मुश्किल है, ठीक है ना। मुझे लिटरली इनको नैनो फ्यूज़ करना पड़ेगा, एकदम स्पेशल एकदम क्रिस्प स्टैट्स लाने होंगे, सिर्फ अटैक के, सिर्फ पीवीपी डैमेज के, सिर्फ डिफेंस के, एकदम प्यारे प्यारे अटैक्स लाने होंगे। मतलब अब combat power बढ़ाना थोड़ा मुश्किल होता है, सिंपल सी बात यह है, ठीक है ना। इसलिए जो 9 लाख से 14 लाख में आप आओगे तो आपको इतना अंतर नहीं दिखेगा combat power में, जब आप 16-17 लाख से 18 19 20 लाख पे जाओगे, ठीक है ना। मान लो एक लाख से, सॉरी 10 लाख से 14 लाख में जो 4 लाख का इंक्रीज है वो इतना नहीं दिखता जितना 16 लाख से 20 लाख में जो 4 लाख का इंक्रीज होगा ना, आप बहुत पावरफुल महसूस करोगे अपने आप को, क्योंकि अब combat power बढ़ाना बहुत मुश्किल होता है, शुरुआत में बहुत जल्दी जल्दी बढ़ जाती है। सो, यही था पूरे Omega War का, ठीक है ना। आप कुछ नहीं कर सकते हो, सबसे ज़्यादा तरीका यही है, चुपचाप से <laughs> या तो 90 level का करेक्टर लेकर 9, ठीक है ना, 70 से 90 वाले सेगमेंट में प्ले करके देखो, उसमें अभी भी लोग खेलते हैं नहीं। अगर उसमें नहीं खेलते हैं तो 90 से 110 वाले में खेल के देखो। अगर आपके पास कोई भी करेक्टर इस level का नहीं है तो अपने मेन करेक्टर का level अच्छा करो, और अगर ये कुछ भी नहीं हो सकता है तो चुपचाप Omega War के अंदर join हो जाओ, ऑटो अटैक पे डाल के चुपचाप चले जाओ, ठीक है ना। आपको लोग मार रहे हैं, मरो। जब आपने आपको मरते हुए देखोगे नहीं, आपको फ्रस्ट्रेशन और इरिटेशन नहीं होगी।
अब मैं जानता हूँ कि ये जो लास्ट वाला ऑप्शन है ये मैंने बहुत ही घटिया और बहुत ही बेकार ऑप्शन दिया है। इसका मतलब ये है कि गेम के प्रति आपका कोई लव ही नहीं है, कोई एंथुजियास्टिक नहीं है। पर मैं सही कहूँगा कि Omega War के लिए इतना एंथुजियाज्म ना रखो। वहाँ पे सब के सब प्लेयर्स हैं, सब के सब वेल्स हैं, सबने पैसे लगा रखे हैं, बहुत पावरफुल लोग हैं वो, ठीक है। सो आज की वीडियो में इतना ही, ठीक है। I hope कि ये सिर्फ एक सिंपल सी टॉकिंग वीडियो थी जिसमें मैंने Omega War के बारे में थोड़ा बहुत बताया है। जीतने का कोई ज़्यादा अच्छा तरीका नहीं है, स्पेशल कॉस्ट्यूम और बैटल badges कर लोगे तो जीत जाओगे। बाकी तो वही है कि P V P T P damage बढ़ाओ अपना हर जगह पे, हर जगह पीवीपी डैमेज होना चाहिए। आपके cards में, आपके इसमें, इसमें आता है पीवीपी डैमेज, नहीं इसमें नहीं आता शायद। <laughs> सो that is that, ठीक है गाइस। वैसे कोर्स में आता है, कोर्स में पीवीपी डैमेज इंक्रीज आता है, ठीक है ना। जैसे कि मैं स्टोरेज में जाता हूँ, ठीक है ना, और देखो ये, ये इनमें, अच्छा डिफेंस पियर्स आता है, पीवीपी इसमें भी नहीं आता, कहीं तो आता ही होगा, cards में आ जाता है, cards में देख लो आप, cards में होता है पीवीपी डैमेज इंक्रीज में है, इसमें तो नहीं है, इसमें, इसमें भी नहीं है। अरे पीवीपी डैमेज इंक्रीज वाला कोई वो नहीं है मेरे पास कार्ड, अजीब बात है यार। अरे वाह, अरे वाह, ये क्या बात हो रही है भाई। <laughs> वैसे पीवीपी, ये रहा पीवीपी डैमेज डिक्रीज है, इंक्रीज नहीं है। पीवीपी डैमेज डिक्रीज का मतलब है सामने वाले से कम डैमेज पड़ेगा। चलो कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये इससी सारी के सारी थोड़ी सारी सारी नहीं, थोड़ी सी Omega War के बारे में एक guide सी, ठीक लगे तो बढ़िया है, नहीं लगे तो क्या ही कर सकते हैं। ट्राई कर लो कुछ भी, तरीके मैंने सारे बता दिए हैं। सेगमेंट ट्राई कर लो, पावरफुल हो जाओ, या फिर चुपचाप पीछे जाके कमज़ोर लोगों को ढूंढ लो, उन्हें मारो, उनका नाम याद रख लो, या फिर चुपचाप मार खाते रहो और Omega War को join करके चले जाओ, क्योंकि रोज़ आपको दो Omega War तो खेलनी है। तो वो जो टोकन मिलते हैं Omega War टोकन, वो तो मिस मत करो। डिफीट करने पे भी तीन सौ तो मिलते हैं, अच्छी बात है। और एक और तरीका और है, आप Omega War के अंदर एक काम और कर सकते हो कि अगर आपको ये लगता है कि आप किसी पावरफुल टीम में जाओ और वीक टीम में नहीं जाना है, तो देखो पावरफुल टीम में जाने का तो कोई रास्ता नहीं है, पर रैंडमली आप जा सकते हो। और रैंडमली जाने के लिए आप एक काम कर सकते हो कि आप Omega War में घुसो, ठीक है ना। घुसने के बाद Omega War सात मिनट की होती है, ठीक है ना। तो आप क्या करो, साढ़े तीन मिनट से पहले ही फोर्स क्लोज कर दो गेम को। अगर आप साढ़े तीन मिनट से पहले फोर्स क्लोज कर देते हो गेम को, तो Omega War काउंट नहीं होगी। Omega War आपको रोज़ दो बार खेलने हैं, ठीक है ना। और जैसे ही आप गए अंदर गेम में, गेम में जैसे ही आप गए Omega War के अंदर, आपने देखा कि आपकी जो टीम है वो वीक है, सब लोग पिट रहे हैं, साढ़े तीन मिनट होने से पहले ही फोर्स क्लोज कर दो गेम को, ठीक है। आप Omega War से अपने आप आउट हो जाओगे और उसके बाद आपका पॉइंट्स भी गिना नहीं जाएगा। आपका जो ए वो होता है राउंड, Omega War के दो राउंड, जो, जो दो राउंड होते हैं वो गिने नहीं जाएंगे, ठीक है। उसके बाद फिर से अगले Omega War, जब पूरे सात मिनट हो जाए, मान लो आठ बजे की आपने Omega War खेली, तो आठ बज के आठ मिनट में आप वापस गेम में जाओ, आप देखना आपके Omega War के दोनों के दोनों काउंट पड़े होंगे। फिर साढ़े आठ बजे वाली खेल लेना, फिर साढ़े आठ बजे वाली आप खेलोगे, उसमें आपने देखा कि आप पावरफुल लोगों के साथ हो, जब आप पावरफुल लोगों के साथ हो तो उसको पूरा खेलो, आपका एक काउंट मान लिया जाएगा और आप जीत भी जाओगे।
मतलब आपको जिताया जाएगा, आप तो चुपचाप बैठे रहोगे, उसमें आपको ज़्यादा rewards और पॉइंट्स मिल जाएंगे। फिर ऐसे ही दोबारा आप नौ बजे वाली में खेल लो, वीक में गए हो, फोर्स क्लोज कर दो गेम को, ध्यान रखना साढ़े तीन मिनट होने से पहले। अगर साढ़े तीन, तीन, तीन थर्टी वाला जो काउंट है वो थ्री थर्टी से थ्री ट्वेंटी नाइन या थ्री ट्वेंटी के पीछे चला गया, थ्री नाइनटीन हो गया, ये सब हो गया, फिर काउंट गिना जाता है, ठीक है। उसके अलावा एक तरीका और है कि शुरुआत में आप फोर्स क्लोज करके वापस गेम के अंदर घुसो, ठीक है ना, और वापस गेम के अंदर घुसोगे तो उसके अंदर ये होता है कि अगर आप बहुत टाइम तक भी गेम को खेलते रहते हो और एकदम एंड में भी फोर्स क्लोज कर दो, तब भी आप बच से जाते हो, काउंट गिनता नहीं है वो, क्योंकि आपने शुरुआत में ही फोर्स क्लोज कर दिया था तो वो आपको इस तरीके से रखता है कि आप हो ही नहीं गेम में। और फिर लास्ट में आप जब एक लास्ट के एक मिनट में आप फोर्स क्लोज कर दे तब भी वो काउंट को नहीं गिनता है, पर आप एकदम एंड तक खेलते हो तो काउंट को गिन लेता है। तो दो तरीके हैं, या तो साढ़े तीन मिनट से पहले फोर्स क्लोज कर दो, ठीक है, तो भी आप बच जाओगे, आपका काउंट गिना नहीं जाएगा अगर आप पावरफुल लोगों के साथ नहीं हो, या फिर आप शुरुआत में आते ही फोर्स क्लोज कर लो और फिर गेम को खेलते रहो, और खेलते खेलते आपको लगे कि एंड में जाके भी कि नहीं जीत पाएंगे हम, सो ही वापस से फोर्स क्लोज कर दो। जैसे आप फोर्स क्लोज करोगे आपका काउंट नहीं गिनेगा। पर सेकंड वाला तरीका मैंने देखा है किसी किसी मतलब कभी कभार काम नहीं कर पाता है, तो मैं तो फर्स्ट वाले तरीके पे रहता हूँ। साढ़े तीन मिनट तक अगर हम प्रॉफिट में नहीं है, अगर मेरे पास कोई पावरफुल कैरेक्टर नहीं है और मैं अकेला भी कुछ नहीं कर पा रहा, ऑफकोर्स मैं अकेला कुछ भी नहीं कर पाता हूँ, मेरे साथ तीन चार लोग होने ही चाहिए जिनकी अट्ठारह लाख बीस लाख बाईस लाख पावर हो, तब मैं थोड़ा बहुत कर पाता हूँ, तब तो मैं खेलता रहता हूँ, वरना मैं भी फोर्स क्लोज करता हूँ साढ़े तीन मिनट से पहले। ऐसे करके मैं चार या पाँच Omega War खेलता हूँ, जिसमें से एक जीत लेता हूँ, एक हार लेता हूँ, ज़्यादा लोड लेता नहीं हूँ, इतना टाइम मेरे पास है नहीं, ठीक है। तो एक ये तरीका और है, एक्स्ट्रा तरीका मैंने और डाल दिया, ठीक है गाइस। तो यही था सब कुछ, तो आज की वीडियो में इतना ही, चलता हूँ, थोड़ा और कुछ याद आएगा तो बाद में बता दूंगा। तो चलता हूँ आज के लिए, thank you, bye bye.